नमस्कार दोस्तों मैं नाम खुल दीप परते है रहे दोस्तों मैं उतकरता है उस लोक बढ़ी होंगे दोस्ता है उडियो में Haggad baat करने वाले है आप अपनी GML आइडी kan password कैसे चेंज कर सकते हैं अगर आप अपनी Gmail ID का password पता है और आप उसे change करना चाहते हैं ठीक है दूसरा रखना चाहते हैं तो भी आप इस वीडियो को देखते रहे ना अगर आप अपनी Gmail ID का password भूल गए है और उसे बदलना चाहते हैं फिर भी नया password आप रखना चाहते हैं तो भी आप इस वीडियो क इस वीडियो में बता आये है, दोनो तरीकर आपको पसंद आएगे, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको अपनी setting में आजाना ठीक है, मूबाइल की setting में, तो मूबाइल की setting मानने के बाद में सबसे नीचे आपको एक option मिलता है, गूगल का यहाँ पर देख सकते हैं गूगल को ऑफशन है तो इस Google बाले आफशन पर यहाँ पर कलिक करना हूँ करा हूँ वि之 VA पसंद आई तो पे लीजी लाइक करना है बिल्कुल भी मत भूलना इकट ब También अब दोस्ते हैं यहां अपके समने open हो जाएगा तो आपको गभराना नहीं आपको यहां पर जो option यह नजर आ रहे हैं इस तरह से आपको slide करना है इधर side में और side में slide करने के बाद में यहां पर आपको security वाले option पर click कर देना ठीक है तो फटवर्ट से security वाले option पर मैं click कर देता हूँ अब दोस्तों यहां पर आपको password change करने के लिए ठीक है यहां पर आपको option मिलता है signing to google और यहां पर password ठीक है तो यहां पर हम click कर देते हैं और जैसे यहां पर हम click करें मैं आप फटवर्ट से क्लिक कर देता हूं, password चेंज करने के लिए, तो यहां पे हमने क्लिक कर दिये हैं और इस तरह का interface आपके सामने open हो जाएगा, यहां पे आपसे दो चीजे यहां पे दो टरीक Möglichkeiten पास्वर्ड कर सकते हैं, पहला तरीका है अगर आपको पासवर्ड पता है ठीक है आपको पासवर्ड पता है लेकिन आप बदलना चाहते है आप का पासवर्ड किसी को पता चल गा है उसे बदलना चाह रहे है तो आपको यहां पर पासवर्ड डालना है तो फटाफट से यहां पर पासवर्ड डाल देता हूं यह पहला तरीका है नेक्स पर ओपन होने वाला भी तो इस तरह का अपको अपकर आपको आपको यहां पर चाहिए और वही सेम पाुट आपको एक बार यहां डालने और चेंज पासवड पे क्लिक करके आप अपना पासवड चेंज कर सकते हैं अब लेकिन जो कुछ बंद ऐसे होते हैं जिने अपना पासवड याद ही नहीं है और वे नया पासवड रखना चाहरे हैं भूल गये तो उनके लिए कि आपको बैक आजाना बैक आने के बाद में forget password यहां पे आपको औप secret ही फट लिएगे फटेवट से दोनों तरीखें में आपको यहां पे बताने वाला हूं वरकार पासवरेट में मैं हापी create ऑनोम तो अभी next page होने वाला यहां हो गया है fingerprint लगा दिया अब आपके सामने वही same page open हुआ है यहाँ पे आपको नया password रखना है जो आप रखना चाहरे है और वही same password आपको नीचे डालना है ठीक है तो इस तरीके से मैं आपको यहाँ पर password चेंज करना आगे बताऊंगा ठीक है और आपका password पता है तो पिछले वाले तरी जाला है मैंने वही password यहाँ नीचे डाला है ठीक है तो इस तरे आपको password ढान लाए highestります अब दोस्तों ओने हो зайगा तो यहाँ पर कुछ नहीं करर नहीं एक आपको यहाँ पर बैक और उपर दिया अउपर तो यहाँ प्र Execर्ण भी करके back जलाने हैं अभी आपको यहाँ पर कुछ यही cm करना है बैक चलाए जाना है यहां पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करने के बाद में कुछ ऐसा अंटरफेस आपके सामने डालना है जो अपनी नया पासवर्ड अभी रखा है तो अभी हाँ पर मैं नया पासवर्ड यहाँ डाल देता हूं ठीक है और मैं आपको दिखा भी देता हूं यहाँ पर वही पासवर्ड देखो ठीक है और यहाँ पर next पे हम click करेंगे नीचे next का option है या पे हम click करेंगे और click करने के बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा यहाँ पे successfully जो password हो चेंज हो चुका है अभी देख सकते हैं यहाँ पे 8 बज के 50 मिनट पे हमारा password यहाँ पे हमने change किया है और उपर mobile में भी आप देख सकते हैं 8 बज़ के 50 मिनट यहां पर हो चुके है ठीक है तो अभी हमने हैं पासवार्ट चेंज करके आपको लाइव दिखा दिया दोनों तरीके से बता है आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो यह पेली लिए को लाइक करना है बिल्कुल भी मत भूला और अभी तक आपने हमने मसे लाइक को सब्सक्राइब कर लिजे औरhu यह साथ में छोटी गंटे से दबां के ओली पोर पर सेटे कर लिजे